कुकीज़ खाना तो सभी को पसंद होता है और कुकीज़ अगर घर में बन जाए तो उसकी तो बात ही क्या। तो आज हम बहुत ही सिंपल तरीके से इडली स्टैंड में ये टेस्टी कुकीज़ बनाकर तैयार करेंगे। तो फिर स्टार्ट करते हैं ये कुकीज़ बनाना। तो सबसे पहले मैंने आधा कप घी लिया है। आप घी या बटर कुछ भी ले सकते हैं, बट ये फ्रिज का ठंडा हमें नहीं चाहिए, रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए और एकदम पिघला हुआ ना हो और बहुत ज़्यादा हार्ड भी ना हो, इस तरह का ही हमें घी चाहिए। अब इसमें मैंने डाला है थ्री फोर्थ कप पाउडर शुगर। अब दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर ये विस्क यूज़ किया है, आप चाहें तो इलेक्ट्रिक बीटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे जैसे आप इन दोनों को मिक्स करते जाएंगे ये एकदम फ्लफ़ी होता जाएगा। तो इस तरीके से आप मिक्स करते जाइए। इसे मिक्स करते हुए आपको एकदम फ्लफ़ी बना लेना है ताकि से आपकी जो कुकीज़ बन के तैयार होना वो एकदम मार्केट जैसी बने। ये देखिए जैसे जैसे हम मिक्स कर रहे हैं ना ये फ्लफ़ी होता जा रहा है। आपको इस स्टेप में कम से कम छः से सात मिनट तो लगेंगे ही। ये देखिए बढ़िया तरीके से घी और शुगर पाउडर एकदम फ्लफ़ी हो चुके हैं। तो बस इसमें बाकी की और चीज़ें हम डाल देते हैं। अब पहले विस्क को मैं हटा देती हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी मैदा। तो मैंने यहाँ पर ये एक कप मैदा लिया है। मैदा हम इसमें छान कर डालेंगे ताकि से हमारी कुकीज़ बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हों। तो इस तरीके से छान लेना है मैदा को इसमें। बहुत ही सिंपल तरीके से ये बन जाती हैं कुकीज़ और खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। अगर आप एक बार घर में इन्हें बना लेंगे ना तो हमेशा आप घर पर ही बनाएंगे और मार्केट की कुकीज़ लाना भूल जाएंगे। अब मैंने इसमें फोर टेबल स्पून बेसन डाला है और टू टेबल स्पून सूजी डाली है और साथ ही इसमें जा रहा है एक चम्मच baking पाउडर। सारी चीज़ों को इसमें छान लेते हैं। आप चाहें तो इसमें मैदा और बेसन बराबर क्वांटिटी में भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर एक कप मैदा ली थी और बेसन थोड़ा कम लिया है। तो सारी चीज़ें हमने छान ली हैं। अब इसमें फ्लेवर के लिए मैं डाल रही हूँ इलायची। मैंने पाँच छः इलायची दरदरी कूट कर इसमें डाल दी हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम हल्के हाथों से। इस तरीके से हमें इसे मिक्स कर लेना है। हमें इसे डो की तरह गूंद कर नहीं लगाना है, बस इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे हल्के हाथों से और ये एकदम बंध जाएगा। इसे बहुत ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। अगर आपको ये थोड़ा बिखरा बिखरा सा लगे ना तो आप इसमें दो तीन चम्मच दूध भी डाल सकते हैं। रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए दूध। ये देखिए अब यहाँ पर ये जो है एकदम बढ़िया तरीके से लग के तैयार हो चुका है। बहुत ज़्यादा इसे नहीं गूंदना है। तो अब हमने ये गैस पर रखा है एक कुकर और इसमें मैंने डाल दिया है नमक। नमक आपको थोड़ा ये ब्राउन ब्राउन सा लग रहा होगा क्योंकि मैं इसे कई बार baking के लिए यूज़ कर चुकी हूँ, इसलिए ये मेरा यूज़ किया हुआ नमक है, ये ऐसा लग रहा है। अब नमक को अच्छे से कुकर में फैला दिया है और इसे ढक देते हैं और हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए गर्म होने देते हैं इसे।
अब ये जो हमारा कुकीज़ का डो है, इसमें से हमें थोड़ा सा डो हाथों में लेना है और इस तरीके से इसकी कुकीज़ तैयार करनी है। इस तरह गोल गोल करके और अब दोनों हाथों के बीच में रखकर इसे हम गोल गोल करेंगे। और ये देखिए कुकीज़ तैयार कर लिए, हल्का सा दबा देंगे इसे इस तरीके से। तो इसे हम रख लेते हैं प्लेट में और इसी तरीके से सारी कुकीज़ अभी हम बनाएंगे। बाद में एक प्रोसेस और करना है जो मैं अभी आपको बताऊंगी। तो पहले तो हम इस तरीके से सारी बनाकर प्लेट में रख लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से हम इडली स्टैंड में ये कुकीज़ तैयार कर रहे हैं। बहुत आसानी से बन जाते हैं और खाने में बहुत ही लाजवाब होती हैं ये कुकीज़। अब ये देखिए मैंने थोड़ी सी कुकीज़ बना ली हैं। पहले आपको दिखा देती हूँ कि आपको अगला प्रोसेस क्या करना है। एक नाइफ़ लेना है और इस तरीके से इनमें बीच में ये कट लगाना है। आप डिज़ाइन अपने अनुसार जैसा भी पसंद करते हैं वैसा बना सकते हैं इसके ऊपर। तो मैंने तो ये सिंपल सा ही बनाया है, इस तरीके से कट लगाया है इसमें। सारी कुकीज़ के ऊपर हम इसी तरीके से हल्का सा कट लगाएंगे, बहुत ज़्यादा गहरा कट नहीं लगाएंगे, हल्का सा इस तरीके से। अब सारी कुकीज़ के ऊपर कट लगाने के बाद ये मैंने लिया है थोड़ा सा दूध और इनके ऊपर हमें थोड़ा-थोड़ा दूध लगा देना है। अब आप कहेंगे कि दूध लगाने का क्या मतलब, तो दूध लगाने से ये जो कुकीज़ है ना, ऊपर से इनका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। जैसे मार्केट वाली कुकीज़ होती है ना, हल्की हल्की ब्राउन सी, वैसी कुकीज़ ये बन के तैयार होंगी। तो अगर आपको एकदम मार्केट वाली कुकीज़ चाहिए ना तो दूध ज़रूर लगाना इनके ऊपर। और अब इनके ऊपर मैं थोड़ा सा लगा रही हूँ ये पिस्ता ही, जिससे ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगेंगी कुकीज़। सारी कुकीज़ के ऊपर हमें इस तरीके से पिस्ता लगा देना है। और अब हमें लेना है इडली स्टैंड। ये मैंने इडली स्टैंड लिया है और इसके सभी सांचों में हमें थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा लेना है। इस तरीके से ऑयल लगाकर इसे हम ग्रीस कर लेंगे। अब आप कहेंगे कि ये जो सांचे हैं ना, ये तो काफ़ी बड़े हैं, लेकिन हमने कुकीज़ छोटी बनाई है। कुकीज़ छोटी इसलिए बनाई है क्योंकि कुकीज़ जब बेक होंगी तो वो थोड़ी सी फूल जाएंगी, तो इसलिए आप बहुत ज़्यादा बड़ी कुकीज़ ना बनाएं। अब सभी सांचों में हम ये कुकीज़ रखेंगे। ये देखिए सारी कुकीज़ हम इस तरीके से रख देंगे। और इस तरह रखने के बाद अब आपको इसे सेट कैसे करना है वो भी एक बहुत ही टेक्निक का काम है, तो बता देती हूँ आपको। ये देखिए पहले हमने एक सांचा डाल दिया इसमें और अब देखिए अब आपको क्या करना है, जिधर नीचे की साइड कुकीज़ है ना उसके ऊपर हमें कुकीज़ नहीं रखनी है। ये जो छेद वाली साइड है इसके ऊपर हमें अब कुकीज़ रखनी है। तो एक कुकीज़ के ऊपर दूसरी कुकीज़ नहीं आनी चाहिए, ये कुकीज़ इस छेद वाली साइड की तरफ आनी चाहिए। इससे सारी कुकीज़ अच्छे से बेक हो जाएंगी। तो आपको ऐसे ही सेट करना है ये स्टैंड। देखिए कुकीज़ के ऊपर छेद है और कुकीज़ के ऊपर कुकीज़ नहीं है। ठीक है, अब इसे भी ऐसे ही सेट करेंगे। ये छेद वाली साइड कुकीज़ आएगा, ये देखिए।
तो इसी तरीके से आपको भी इसे अरेंज करना है। बस अब जो हमने कुकर में नमक गरम करने रखा था उसे भी हम देख लेते हैं। देखिए 10 मिनट बाद ये अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसे ओपन कर लेते हैं और बहुत ही सावधानी से ये इडली स्टैंड इसके अंदर हम रख देंगे। बहुत ही सावधानी से रखिएगा क्योंकि काफ़ी गर्म है ये। और अब आपको कुकर का ढक्कन बंद कर देना है और इसके ऊपर से ये सीटी हटा देनी है। अब इन कुकीज़ को हमें 20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर बेक करना है। यहाँ पर टाइम में 4-5 मिनट ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि हर किसी का गैस का फ्लेम और जिस कुकर में आप बना रहे हैं वो अलग-अलग हो सकता है, तो इसलिए आप एक बार बीच में चेक कर लीजिएगा 10-15 मिनट बाद। अब मैंने इसे 25 मिनट बाद ओपन किया है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया कुकीज़ बनकर हो गई हैं तैयार। अब इसे बाहर निकालिए और ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडी हो जाएंगी तब हम इन्हें निकालेंगे। तो अब यहाँ पर ये कुकीज़ ठंडी हो चुकी हैं तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। एकदम मार्केट जैसी बहुत ही बढ़िया कुकीज़ हो चुकी हैं तैयार। ये देखिए जो हमने इनके ऊपर दूध लगाया था ना उसकी वजह से इनका कलर देखिए ऊपर से कितना बढ़िया आया है। जैसे मार्केट की कुकीज़ होती है ना सेम ऐसा ही। अब आप भी अपने घर पर बिना ओवन के इडली स्टैंड में ये कुकीज़ आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं और टेस्ट में ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होती हैं। अब आपको मैं एक पीस तोड़कर भी दिखाऊंगी कि कुकीज़ अंदर से कैसी बनी है, क्योंकि बाहर से तो एकदम मार्केट जैसी लग रही हैं ये। ये देखिए हमने जो डिज़ाइन बनाया था वो भी परफेक्ट बना है एकदम। और ये देखिए तोड़ने से इनका टेक्सचर पता लग रहा है ना, बहुत ही yummy cookies हैं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।